माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, भगवान भोले भंडारी की कृपा पाने का पर्व, महाशिवरात्रि का पर्व 11 मार्च को रहेगा। और ये जो पर्व होता है, ये फाल्गुन कृष्ण चतुर्दशी को मनाया जाता है। इस दिन दोपहर दो बजकर इकतालीस मिनट से चतुर्दशी प्रारंभ होगी, जो अगले दिन दोपहर तीन बजकर चार मिनट तक रहेगी। और इस बार की जो महाशिवरात्रि है वो बेहद खास होने वाली है, क्योंकि ये शिवरात्रि शिव योग में आई है, जो कि शिवजी का ही योग होता है। इसके बाद सिद्ध योग प्रारंभ होगा। बहुत ही अच्छे योग हैं और इन दोनों योगों में महाशिवरात्रि का पर्व अत्यंत सुख सौभाग्य देने वाला साबित होगा। कहा जाता है इन योगों में जो मनुष्य भगवान शिव का अभिषेक, पूजन, मंत्र, जप, स्तोत्र पाठ, इन सभी का जप करता है, वो पृथ्वी पर सभी प्रकार के सुख पाता है और मृत्यु के पश्चात शिवधाम को जाता है। तो बहुत महत्वपूर्ण है। तो इस दिन आपको क्या-क्या कार्य करने चाहिए, क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, पूजा किस वक्त आपके लिए सबसे अधिक फलदायी रहेगी और कुछ जरूरी चीज़ें, वो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो भगवान शिव को आपको कभी भी भूलकर नहीं चढ़ाई चाहिए इस महाशिवरात्रि के दिन। तो जानेंगे सब कुछ विस्तार से। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, महाशिवरात्रि का पूजन निशित काल में रात्रि में किया जाता है और 11 मार्च की रात्रि में बारह बजकर तेरह मिनट से एक बजकर दो मिनट तक, यानी कि उनचास मिनट का महानिशित काल रहेगा। बहुत ही महत्वपूर्ण होता है ये निशित काल और इसमें यदि भगवान शिव की पूजा की जाए तो ये विशेष तौर पर फलदायी रहती है। लोग इस जो निशित काल होती है इसका इंतजार करते हैं कि इस, इस काल में हम, इस रात्रि में हम भगवान शिव की पूजा करेंगे, जो मांगना है इस समय हम मांगेंगे। इस दौरान भगवान शिव पृथ्वी लोक पर भ्रमण करने के लिए आते हैं, इसीलिए इस समय शिव जी का पूजन अभिषेक करने से मनुष्य के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। तो इसीलिए इस समय अगर आप करते हैं भगवान शिव का पूजन और अभिषेक तो बहुत ही अधिक उत्तम फल देने वाला ये समय साबित होगा। इस महाशिवरात्रि पर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव का विवाह माँ पार्वती से हुआ था इस दिन, इसीलिए महाशिवरात्रि है। इसीलिए शिवरात्रि पर भगवान शिव की विधिवत पूजा अर्चना की जाती है। अविवाहित कन्याएं अच्छे वर की कामना के लिए, मनपसंद वर की कामना के लिए इस व्रत को करती हैं।
जिनके विवाह में अड़चने आती हैं वो इस व्रत को करते हैं, आप चाहे स्त्री हैं चाहे आप पुरुष हैं। और इस दिन व्रत रखने से मनुष्य की सारी मनोकामनाएं भी पूर्ण हो जाती हैं। तो चलिए सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि भगवान शिव को इस दिन आपको भूल कर भी क्या चीज़ें नहीं चढ़ानी है। ऐसी पांच चीज़ें होती हैं जो हमें इस दिन बिल्कुल भगवान भोलेनाथ को अर्पित नहीं करनी है, निषेध मानी जाती हैं वो। तो देखिए, महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव को भूल कर भी तुलसी नहीं चढ़ाई जाती है। हालांकि तुलसी का हर तरह की पूजा में इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि तुलसी का हिंदू धर्म में बहुत विशेष महत्व है, लेकिन तुलसी को भगवान शिव पर नहीं चढ़ाया जाता है। भगवान शिव को पूजा में केवल बेलपत्र चढ़ाना ही उचित होता है और केवल बेलपत्र चढ़ाकर ही पूजा की जाती है। तुलसी माता का संबंध भगवान विष्णु से है, इसीलिए उन्हें तुलसी नहीं चढ़ानी चाहिए। तो इस बात का आपको महाशिवरात्रि के दिन ध्यान रखना है कि तुलसी का पत्ता भगवान शिव को नहीं चढ़ाना है। दूसरी जो चीज़ है वो है टूटे हुए अक्षत। महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव की पूजा में टूटे हुए अक्षत यानी कि चावल भूल से भी ना चढ़ाएं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि टूटा हुआ चावल चढ़ाना पूरी तरह से अपूर्ण और अशुद्ध होता है। इसीलिए भगवान शिव पर या किसी भी देव पर ये टूटा हुआ चावल किसी भी पूजा में ये शामिल नहीं किया जाता है। तीसरी जो चीज़ है वो है शिव की उपासना में शंख का इस्तेमाल करना भी वर्जित माना गया है। और इसके पीछे एक कथा भी है कि भगवान शिव ने शंखचूर्ण नामक असुर का वध किया था, जो भगवान विष्णु का ही भक्त था। शंख को उसी असुर का प्रतीक माना जाता है, इसीलिए शिव जी की पूजा में शंख का प्रयोग भी करना उचित नहीं है। चौथी चीज़ की यदि बात की जाए तो वो है कुमकुम। महाशिवरात्रि के दिन भगवान शंकर को कुमकुम नहीं चढ़ाना है। कुमकुम सौभाग्य का प्रतीक होता है और जबकि भगवान शंकर हैं वो वैरागी हैं, इसीलिए शिव जी को कुमकुम नहीं चढ़ाना चाहिए। अगर शिव के साथ आप माँ पार्वती की पूजा करते हैं तो आप माँ पार्वती को कुमकुम चढ़ा सकते हैं, लेकिन भगवान शिव को नहीं। अगर आप भगवान शिव को कुछ ऐसा चढ़ाना चाहते हैं तो आप हल्दी चढ़ा सकते हैं, केसर चढ़ा सकते हैं, लाल केसर, पीला केसर या फिर हल्दी आप उनको अर्पित कर सकते हैं। पांचवी और अंतिम चीज़, महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव का नारियल पानी से अभिषेक नहीं किया जाता है, क्योंकि नारियल देवी लक्ष्मी का प्रतीक है, जिनका संबंध भगवान विष्णु से है। तो इसीलिए नारियल पानी का अभिषेक भी भगवान शिव पर वर्जित माना गया है। तो ये पांच चीज़ें ऐसी हैं जिनका आपको ध्यान रखना है और इन पांचों ही चीज़ों को आपको भगवान शिव की पूजा में शामिल नहीं करना है। अब हम जानेंगे उन चीज़ों के बारे में जो इस दिन आपको ज़रूर करने हैं। महाशिवरात्रि पर जब आप भगवान शिव का पूजन करते हैं तो उनके साथ नंदी का पूजन आप ज़रूर करें, क्योंकि बिना नंदी पूजन के शिव की पूजा अधूरी मानी जाती है। और भगवान शिव की कृपा पाने के लिए आप शिवरात्रि पर यदि आपको कहीं बैल मिल जाए तो बैल को हरा चारा जरूर खिलाएं, उसकी सेवा आप ज़रूर करें।
इसके अलावा आपको पता है बिलपत्र भगवान शिव को बहुत प्रिय है और अगर आप अपनी कोई इच्छा पूरी करना चाहते हैं तो आप बिल्व पत्र पर चंदन से जो पंचाक्षरी मंत्र है ओम नमः शिवाय, इस मंत्र को लिखकर शिवलिंग पर अर्पित कर सकते हैं। आप 11 पत्ते या फिर सात पत्ते भगवान शिव पर अर्पित कर सकते हैं ओम नमः शिवाय लिखकर। इससे आपकी जो इच्छाएं हैं वो पूरी होंगी। महाशिवरात्रि की जो पूजा है वो चारों प्रहर की जाती है। भगवान शिव की पूजा रात्रि जागरण करके या फिर जो हमने निशित काल आपको बताया उस काल में अगर आप पूजा करते हैं तो आपकी बड़ी से बड़ी इच्छा, छोटी से छोटी इच्छा भी पूरी हो सकती है। तो आप इस दिन इन चीज़ चीज़ों का सभी का ध्यान रखें और काले वस्त्र इस दिन धारण बिल्कुल भी ना करें। शिवरात्रि के दिन काले वस्त्र धारण करना अच्छा नहीं माना जाता है। और जब आप शिवलिंग पर आप जल चढ़ाते हैं और जो जल का स्थान होता है उसको भूलकर भी ना लांगे, इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है। इसके अलावा जिन चीज़ों को आप भगवान शिव पर अर्पित करते हैं यानी कि शिवलिंग पर आप अर्पित करते हैं उनको ग्रहण नहीं करना चाहिए, क्योंकि शिवलिंग पर चढ़ाई गई चीज़ें ग्रहण करना शुभ नहीं माना जाता है। बिल्कुल सात्विक रहें इस दिन। किसी को भी, किसी से भी आप कलह करने से बचें, अपशब्द कहने से बचें और ना ही किसी की निंदा करें। इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर अगर आप इस महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव की पूजा अर्चना करते हैं तो ये दिन आपके लिए सबसे उत्तम दिन साबित हो सकता है, क्योंकि ग्रह नक्षत्रों की स्थिति भी बेहद खास बनी हुई है। जो ग्रह हैं उनकी कृपा से आपके लिए ये दिन बेहद लाभदायक रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।